नमस्ते, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो भी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है उसके अंतर्गत हर पंचायत में बिहार के एक जो है कृषि सचिव की बहाली निकाली लगातार जा रही है यहाँ पे। तो मैंने आपको कई वीडियो बनाकर आपको जानकारी दिया था कि इस ज़िले के लिए आया हुआ है, उस ज़िले के लिए आया हुआ है। तो आज की इस वीडियो में कुछ और ज़िले के लिए जो वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है, जिसके रिगार्डिंग आपको हम सारा जानकारी देंगे कि किस तरह से फॉर्म को फिल करना है। इसमें आपको जो है पाँच हज़ार रुपये की सैलरी दी जाती है और कमाल की बात यह है कि इंटर और ग्रेजुएशन पास जो इसमें फॉर्म को फिल कर सकते हैं और आप जो है अपने पंचायत स्तर पर काम करेंगे तो ये भी एक बहुत ही बढ़िया मतलब पद होने वाला है। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो में हम शुरू से अंत तक बताएंगे कि आखिर इसमें किस तरह से फॉर्म को फिल करना है, कौन लोग फॉर्म को फिल करेंगे, पूरा जानकारी जो इस वीडियो में आपको हम देने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जो वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में टाइप करना है easy to net dot com. इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया गया है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि W D C P M K S Y Bihar vacancy district wise, ठीक है, इस आर्टिकल को आपको ओपन करना है, इसका भी लिंक हम प्रोवाइड कर देंगे। नीचे आएंगे तो यहाँ पे मैंने सारा जानकारी बता दिया है कि बिहार के आप किसी भी ज़िले से आते हैं तो आप यहाँ पे कैसे पता कर सकते हैं कि आपके ज़िले में जो है कृषि जो सचिव है उसकी वैकेंसी निकाली गई है कि नहीं, ठीक है। तो नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं चेक डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी का एक लिंक दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप जो है यहाँ पे E A D V P T P R D का जो ऑफिशियल पोर्टल है वहाँ पे आप विजिट कर जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, search on the basic of का जो बटन दिया गया है इसमें आपको और डिपार्टमेंट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा डिपार्टमेंट ही आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट हेडक्वार्टर डिस्ट्रिक्ट का बटन मिलता है, जिसमें अपना डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है कि आप कौन सा डिस्ट्रिक्ट से आते हैं और कौन सा डिस्ट्रिक्ट के बारे में आप जानना चाहते हैं कि उसमें जो है पंचायत जो कृषि सचिव है उनकी वैकेंसी आई है कि नहीं। रिसेंटली यहाँ पे जहानाबाद में आया हुआ है तो हम जहानाबाद को यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद सेलेक्ट डिपार्टमेंट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ही सेलेक्ट करना है क्योंकि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से ही ये वैकेंसी निकाली गई है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सर्च के बटन पे आपको क्लिक करना है। तो देख सकते हैं कि 14 अप्रैल 2022 को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो इसको डाउनलोड यहाँ पे कर लेंगे। जो डिटेल्स मैटर है इसको यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे और पब्लिशेड मैटर है इसको भी आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। दोनों को ओपन कर लेना है। चलिए हम पहले वाले को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देख सकते हैं कि ये जो है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत जो जलछाजन होता है उसके विकास के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जो कि जहानाबाद के लिए निकाली गई है, ठीक है। अगर आप किसी और ज़िले से आते हैं तो आप अपना ज़िला यहाँ सेलेक्ट करके पता कर सकते हैं कि आपके ज़िले में जो वैकेंसी आई है या फिर नहीं आई है, या फिर आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आप कौन से ज़िले से आते हैं, उस ज़िले का वैकेंसी के रिगार्डिंग आपको हम जानकारी देंगे। तो यहाँ पे जहानाबाद के रिगार्डिंग जो वैकेंसी निकल के आई है उसके रिगार्डिंग हम आपको जानकारी यहाँ पे दे देते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आवेदन पत्र जमा करने का अंतिम तिथि है तीस चार दो हज़ार बाईस रखा गया है, यानी कि तीस अप्रैल 2022 से पहले जो है आप यहाँ पे फॉर्म को फिल करेंगे। उसके बाद फॉर्म अगर आप भेजेंगे तो जो है स्वीकार नहीं किया जाएगा। काउंसलिंग का भी डेट बताया गया है कि आपका काउंसलिंग कब किया जाएगा, मेधा सूची कब आपका प्रकाशित होगा, उस पर आपत्ति आप कब तक कर सकते हैं और अंतिम जो आपका मेधा सूची है वो तेरह पाँच दो हज़ार बाईस को प्रकाशन किया जाएगा। उसमें जो भी लोग चयनित होंगे उनको जो है जॉब दिया जाएगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसमें आ, कौन लोग फॉर्म को फिल करेंगे। देखिए, अगर आपने B com, B S C, B A कर लिया है तो आप इसमें फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लेकिन बी कॉम वालों को जो है ज़्यादा यहाँ पे प्राथमिकता दी जाएगी। साथ ही साथ अगर आप I com, I S C, I A यानी कि इंटर पास है तो भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, बट सबसे पहले B com, B S C, B L, B A वालों का जो है जॉब होगा, उसके बाद इस पर विचार विमर्श किया जाएगा। चयनित प्रक्रिया में किसी वर्ग विशेष को प्राथमिकता दे नहीं होगी, यानी कि आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं कोई भी आपको प्राथमिकता यहाँ पे नहीं मिलेगा। ठीक है, अठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष के बीच में जो है आपका उम्र होना चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि एक मतदाता पहचान पत्र की छाया प्रति आपको देना होगा, जिसमें आप उस पंचायत से आते हैं तभी जो इस पंचायत में फॉर्म को फिल करेंगे, दूसरे किसी पंचायत में आप फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। साथ ही साथ आप किसी जन प्रतिनिधि के परिवार रिश्तेदार हैं तो फॉर्म को फिल नहीं करेंगे। संबंधित ज़िले में जो भी सरकारी सेवक होते हैं, उसके परिवार के सदस्य होते हैं, वो भी फॉर्म को फिल नहीं करेंगे। इसमें देख सकते हैं कि बताया गया है कि आपको जो है पाँच हज़ार रुपये प्रति महीना मासिक जो पारिश्रमिक का भुगतान किया जाएगा। अब यहाँ पे आपको नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रखंड का नाम, प्रोजेक्ट का नाम, जलछाजन समिति का नाम, ग्राम का नाम, सचिव पद और ग्राम सभा स्थल का जानकारी आपको दिया गया है। तो इसमें वैकेंसी निकाली गई है, इस पंचायत से आप आते हैं तो फॉर्म को फिल करेंगे। फॉर्म को कैसे फिल करेंगे आपको हम बता देते हैं। आवेदन विहित पत्र में कार्यालय सहायक निदेशक भूमि संरक्षण सह परियोजना कार्यान्वयन agency W D C P M K S Y two point zero Jehanabad संयुक्त कृषि कार्यालय काको रोड जहानाबाद पिन चौरासी चौवालीस सत्रह में कार्यालय अवधि में जमा किया जा सकता है या उक्त पते पर आप डाक से भी सेंड कर सकते हैं। यानी कि आपके ज़िले में जो भी मतलब जहानाबाद ज़िले में जो भी भूमि संरक्षण का ऑफिस है वहाँ पे जाकर आप फॉर्म को मैनुअली जमा कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो रजिस्टर जो डाक होता है उसके माध्यम से भी सेंड कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको फॉर्म भी मिल जाएगा, आई थिंक इसमें आपको फॉर्म मिलेगा। ठीक है, फॉर्म यहाँ पे नहीं मिल रहा है लेकिन आप जाएंगे तो वहाँ से आप फॉर्म लेकर यहाँ पे फिल कर सकते हैं और भेज सकते हैं। ठीक है, इसमें फॉर्म नहीं दिया है तो इस तरह से आप आवेदन करेंगे। तो आवेदन करने के लिए आप अपने कार्यालय में जाएंगे, वहाँ से आप अपना जो है आवेदन पत्र लेंगे और उसको भरकर जमा करेंगे। उसके बाद इसमें क्या होगा कि आपके अंक के ऊपर जो है मेगा सूची बनाया जाएगा और आपका जो है जॉब यहाँ पे लगा दिया जाएगा। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने यहाँ पे क्लियर करके आपको बता दिया कि जो भी कृषि पंचायत सचिव की वैकेंसी निकाली गई है उसके लिए कौन लोग फॉर्म को फिल करेंगे, कब से लेकर कब तक फॉर्म को फिल किया जाएगा और कैसे फॉर्म फिल करेंगे, मैंने आपको सारा जानकारी क्लियर करके बता दिया है। इसमें आपका सिलेक्शन जो है आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग किया जाता है और आपको जो है इसमें जॉब दिया जाता है, जिसके बाद आपके पंचायत के अंतर्गत जो भी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का जल छादन का समिति होता है वो आपका चयन करती है और उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको जल छादन के विकास के लिए काम करना होता है। तो वैसे छोटा जानकारी था, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ आप कौन से ज़िले से आते हैं उस ज़िले के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, बट आप चाहें तो हमें मैसेज भी कर सकते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं, उसके रिगार्डिंग भी आपको हम जानकारी दे देंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।